अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग जी। Welcome to my YouTube channel beautyoflifewithsadia. I am Sadia Adnan. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे, फिट फाट होंगे जी। तो हमारी मॉर्निंग स्टार्ट हो चुकी है। मैंने डीप फ्रीज़र से निकाला है देसी मुर्गी का गोश्त और निकाल के रख दिया है। आज मैंने बनाना है desi ghee और साथ में मुझे सालन भी बनाना है। अच्छा, ये ना हमारे बारिश हो गई सुबह के टाइम में, गंदम फैलाई हुई थी हस्बैंड ने ना, सॉरी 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 नॉट गंदम, वो पहले ही मुझे कहते हैं कि बहुत ही ज़्यादा ना कहीं वो तुम्हें बिल्कुल नॉलेज नहीं है ज़मीन और इन चीज़ों के बारे में। यार ये चावल है, चोना जिसे कहते हैं, उससे ना फैलाया हुआ था धूप में, तो सुबह में बारिश हो गई, गीला हो गया था। तो अब हम ना मैट का वेट कर रहे थे, वो आए तो कब इसको फिर पानी सुखाए और सीधा करके करे। तो और ना मज़े की बात यह कि मेरे कपड़े ठीक से ड्राई नहीं हुए थे, मैंने रात में वो छोड़ दिए और सुबह में बारिश हो गई तो हमारे कपड़े भी हो गए गीले। अच्छा जी, तो हमने बनाने हैं, लेकिन खैर अल्हम्दुलिल्लाह सारा कुछ सॉर्ट आउट हो चुका था क्योंकि मैड आ गई थी, उसने साथ साथ कपड़े इस्त्री कर लिए, समेट हो गए और फिर उस दूसरी मैड ने ऊपर से साफ़ करके पानी और चावलों को फैला दिया तो वो ड्राई हो गए। अच्छा, मैंने आपको कहा कि मैंने बनाना है desi ghee, क्योंकि कल मैंने makhan निकालने के बाद ना उसे फ्रीज़ कर दिया था। कल मेरे पास टाइम नहीं था, टाइम मतलब दिल नहीं कर रहा था। फिर आज अब मुझे इतने सारे काम थे ना, मैं फिर सोच रही थी कि काश मैं कल ही निकाल लेती। अच्छा, तो खैर हो गए, शुक्र अल्लाह का हो गए। तो मैंने ना इसको, इसके बाउल को इसमें डाल दिया है, अभी उसकी बर्फ़ पिघलेगी तो ये पकना स्टार्ट होगा। अभी तो खैर इसकी स्टार्टिंग है desi ghee की। साथ ही मैंने सालन रख दिया था। अच्छा, आप लोग कहते होंगे कि मैं देसी मुर्गी बहुत बनाती हूँ। देखें वेदर इज़ चेंज, ठीक है, तो ये जो वेदर है ना, इसने अब इतना बीमार करना है, इतना बीमार करना है, अल्लाह ना करे, अल्लाह ताला सबको ज़्यादा तंदुरुस्ती दे। लेकिन इसमें ना बच्चे बहुत ज़्यादा अफेक्टेड होते हैं। मेरे तो हस्बैंड भी बहुत ज़्यादा अफेक्टेड होते हैं, उनको ना कफिंग, स्नीजिंग, इस टाइप की चीज़ें बहुत होती हैं। तो इस वजह से या तो देसी मुर्गी का सालन भी सही रहता है, लेकिन इसकी अगर आप यखनी बनाएं ना तो बहुत ही अच्छा और ज़बरदस्त काम हो जाता है। और यखनी बना के पिएँ और बच्चों को भी पिलाएँ, ख़ुद भी पिएँ, मैं भी ऐसे ही करती हूँ। तो इसका तो खैर मैंने सालन बना लिया था, तो लेकिन अगर मोस्टली ये होता है कि ना मैं यखनी बना लेती हूँ तो बच्चे भी शौक़ से पी लेते हैं। तो बस अभी मैंने ना फिर मंगवानी है और फिर मैं यखनी बनाऊँगी, क्योंकि यहाँ पंजाब साइड पर सर्दी भी ज़्यादा होती है और स्मोक बहुत होती है। स्मोक जो है ना वो बीमार करके रख देती है बच्चे को। अच्छा, तो आप देखें, अच्छा desi ghee जो है ना दूसरे पतीलों में मैंने बहुत बनाया है और क्या होता है इतना नीचे लगता है, इतना नीचे लगता है। अच्छा, सालन तो देखें हमारा ऑलमोस्ट रेडी होने जा रहा है, लेकिन अभी घी जो है वो रेडी होने का नाम नहीं लेगा, ये इसको टाइम लगता है।
तो इसको अगर आप दूसरे पतीले में बनाएंगे ये नीचे लगता है। अगर आप नॉन स्टिक में बनाते हैं ना, और मैंने ये वाला स्पैचुला ले लिया तो ये बड़ी सॉफ्ट सा है, तो इसने बिल्कुल नीचे नहीं लगने दिया और आराम से ये पक गया desi ghee, ठीक है। वरना ना दूसरे बर्तनों से उतरता ही नहीं है और बर्तन जला देता है। इससे ये कि ना कोई ठक ठक होनी है, ना बर्तन ख़राब होना है, ना आपने परेशान होना है, ठीक है। तो नॉन स्टिक में मैंने बना के देखा तो मुझे तो बहुत ही ईजी लगा है। अच्छा, बीच में जो है बच्चों ने रोला डाला हुआ था कि हमें ना ये बना के दो, नूडल्स बना के दो, नूडल्स बना के दो, तो उनको फिर बीच में नूडल्स बना के दिए। और मैंने ना ये टमाटो पेस्ट भी बनाना था, टमाटर भी ग्राइंड करने थे, वो मैंने नेक्स्ट वीडियो में डाली है, उसकी वीडियो ना नेक्स्ट ब्लॉग में डाली है। मैंने टमाटर को ग्राइंड करके इनको मैंने फ्रीज़ कर लिया है आइस क्यूब्स में डाल के बड़े अच्छे तरीके से, क्योंकि ना टमाटर ज़्यादा ले आए थे, इसमें से भी काफ़ी तो ख़राब हो गए। मैं बस सोच रही थी कि मैंने ना इनको करना है ग्राइंड, और सोचते सोचते ना काफ़ी टमाटर ख़राब हो गए। अच्छा, बच्चों के नूडल्स तैयार हो गए और इधर घी का ये आलम है। अब ये ना ये देखें घी इसका ना निकलना स्टार्ट हो गया है, हल्का हल्का सा, जिसे कहते हैं ना कि अब वो स्टार्टिंग पॉइंट पे आ चुका है। और ये नीचे बैठी हुई है, क्या कर रही है, मसाला खा रही थी, नूडल्स का मसाला। अच्छा ये देखें, ये ना पकने पकने पड़ गया, क्या कहते हैं, पकने पकने पे आ गया। <laughs> अच्छा, इसमें ना आटा भी डाल सकते हैं, मैंने नहीं डाला था क्योंकि मैं पास ही खड़ी थी। इसमें ना थोड़ा सा आटा फेंक देते हैं, उससे ये होता है कि इसको बॉयल नहीं आता जल्दी, तो वो जो एकदम से बॉयल आ जाता है ना तो उससे बच जाता है। तो आप आटा डाल दें, थोड़ा सा आटा डालना होता है, आ, मतलब एक दो चम्मच, छोटे चम्मच। अच्छा जी, तो और सालन इज़ रेडी, ये तो हो चुका है साथ के साथ रेडी। अब मैंने इसके साथ बनाने थे चावल ज़ीरे वाले, तो बस घी रेडी हो रहा था, साथ साथ दूसरे काम भी होते जा रहे थे। ये देखें माशाल्लाह से घी ऊपर आ गया। अच्छा, मैंने makhan निकाल के घी निकाला है, अब आप देखिएगा इसकी क्वांटिटी। और वो जो वो जो होता है ना, जो उसको क्या कहते हैं, वो जो नीचे लग जा मेवा होता है पक पक के जो निकलता है, वो बिल्कुल थोड़ा सा निकलेगा, क्योंकि ना मैंने makhan निकाल के घी निकाला है। अगर तो मैं डायरेक्ट मलाइयों से घी निकालती ना तो आधे से ज़्यादा ज़ाया हो जा रहा था। ये मेरा माशाल्लाह से काफ़ी काफ़ी घी निकल गया। अगर मैं वैसे निकालती तो ये इसका चौथा हिस्सा बनना था बड़ी मुश्किल से। अच्छा, तो हम चम्मच हिलाते रहेंगे ताकि ये नीचे ना लगे, क्योंकि घी ये ना नीचे बहुत लगता है, क्योंकि इसके जो ग्रैन्यूल्स होते हैं ना वो नीचे चिपक जाते हैं।
तो जब तक ये ब्राउन नहीं हो जाएगा, इसके ग्रैन्यूल्स ब्राउन नहीं हो जाते हैं, हमने तो इसको पकाना है, वरना अदरवाइज़ समझें कि ये कच्चा है, पका नहीं है। अच्छा, मेरे अब्बू पता है क्या कहते हैं, वो भी मेरी वीडियोस देखते हैं, मुझे कहते हैं तुम आजकल किचन में बड़ा काम कर रही हो। <laughs> मैंने कहा अब्बू जी मैं पहले से ही करती हूँ, रोज़ ही करती हूँ किचन के काम। असल में ना अब मैं इसको कैप्चर करने लग गई हूँ, वीडियोस बनाने लग गई हूँ, ये काम तो मेरे डेली के होते हैं। कहते हैं अच्छा मेरी बेटी इतना काम करती है। मैंने कहा हाँ जी। <laughs> अम्मा के घर में नहीं करते थे, लेकिन अब तो ज़िम्मेदारी है ना भाई, तो ज़िम्मेदारी तो करना है। अच्छा देखिए उसके ग्रैन्यूल्स ब्राउन होना स्टार्ट हो गए हैं, लेकिन मुझे लगा था हल्के हल्के से वाइट है, उस वो ना पकता बहुत ज़्यादा है, जब ये पकने में आते हैं ना एकदम से इसको बॉयल आता है, आपने चूल्हा आपने जल्दी से बंद कर देना है। तो मैंने भी यही किया था, स्टोव को जल्दी से बंद कर दिया था। लेकिन फिर आपने ना उसको देखना है, उसके ग्रैन्यूल्स को देखना है कि वो वाइट वाइट तो नहीं है। अगर आपको लग रहा है कि वो वाइटिश हैं, आपने क्या करना है कि उसको ना दोबारा से आग जला के जैसे ही एक बॉयल और आता है आपने फिर से उसको जल्दी से बंद कर देना है, क्योंकि उसमें जब बॉयल आता है ना तो बॉयल आता है तो क्या होता है वो एकदम से वो सारा गिर जाएगा। अच्छा ये मैंने ना चावल रख दिए हैं साथ में ज़ीरे वाले। तो ये देखिए मुझे ना ये वाइटी वाइटी सा आपको भी नज़र आ रहा होगा, वाइटी वाइटी सा। तो मैंने इसको ना अभी एक दफ़ा और इसको मैंने स्टोव ऑन करना है और इसको ना एक दफ़ा और पका लेना है। स्टोव मैंने ऑन किया हुआ, ये देखिए पक गया है ना, तो अब ये ना ब्राउनिश शेड में आ चुका है। तो जब तक ये कम्प्लीटली ब्राउन नहीं ना हो जाते इसके ग्रैन्यूल्स, तो आपने जो है ना इसको पकाना है, अदरवाइज़ ये पका नहीं है, कच्चा है, ठीक है। और जलाना नहीं है बिल्कुल भी, बस इसका जो वो वाइटिश सब है ना इसमें वो नहीं होना चाहिए, बिल्कुल ब्राउन हो जाना चाहिए। तो अगर ज़्यादा पका लेंगे ना तो ऑयल आपका ब्राउन हो जाएगा, काला काला हो जाएगा। अच्छा हमारा पानी पकना स्टार्ट हो चुका, तो साथ ही मैंने इसको चावलों को डाल देना है और साथ ही मैंने इसको थोड़ा सा और पका लिया है। अब ये देखें आपको नज़र आ रहा होगा ना, ये देखें ये बिल्कुल ब्राउन है, अब ये बिल्कुल रेडी है। तो इस तरह से आपने घी निकाल लेना है। makhan निकालने का मैंने इससे पहले वाली वीडियो में आपको बहुत ही इजी ट्रिक बताया था। तो आप जो है ग्राइंडर में ही makhan निकालें और आपका टाइम इतना ज़्यादा बचेगा और आप जो है ना आपको हिचकिचाहट भी नहीं होनी। जैसे मैंने फ़टाफट निकाल लिया था, तो अब बस मैंने यही सोचा कि मैंने ग्राइंडर में ही निकाला करना है। अच्छा तो ये ना फिर उसके बाद मैंने बच्चों के ऑयलिंग लगा के छोड़ दिया था, इनकी ऑयल नहीं लगाया था काफ़ी दिनों से। स्कूल भी जाना होता है ना हरम ने, तो फिर बाल बहुत रफ़ हो जाते हैं, तो उसको शाम में मैंने नहला दिया था, क्योंकि ट्यूशन तो जाना नहीं होता, मैंने घर में ही पढ़ाना होता है, तो इस वजह से। तो अब बस यहाँ पे इन्होंने नहा धो लिया है, उस्वा ने नहा लिया है, तो उसके बाबा जो है उसके बाल बना रहे हैं और मैं हरम को पढ़ाने लग गई थी, क्योंकि आज मैंने बताया कि मैं बहुत बिज़ी रूटीन थी। तो अब फिर जो है ये मैं अदनान को अमरूद कट करके दे रही हूँ, उनको अमरूद खाने थे। उसके बाद अच्छा अमरूद मैं शौक़ से नहीं खाती।
वो जो आम लोग होते हैं, आम लोग जापानी फल कहते हैं ना, वो बड़ा अच्छा लगता है मुझे, वो वो मैंने खाया था। अच्छा उसके बाद ये इसको हमने ना इसमें निचोड़ लिया है, इसको छान लिया है तो ये देखें सिर्फ ये निकला है, बाकी सारा घी था उसमें से सिर्फ ये निकला है। अब आप सोचे देखिए माशाल्लाह से डेढ़ किलो तक हमारा घी निकल आया। तो इसी तरह से आप भी निकालिएगा, डायरेक्ट मलाइयों से घी निकाल के अपनी मलाइयों को ज़ाया ना कीजिएगा, वो वेस्ट हो जाएंगी। तो इसी तरह से आपने घी निकालना है, ठीक है जी। मेरी एक और वीडियो है उस पर makhan पे, तो आप वो ज़रूर देखिएगा कैसे मैंने निकाला है। अच्छा, इसके साथ ही अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।